आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी हमारे BA 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं, जिनका सब्जेक्ट political science यानी कि राजनीति शास्त्र है, उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम राजनीति शास्त्र यानी कि political science के MCQ question and answer के बारे में जानेंगे। एमसीक्यू यानी कि ऑब्जेक्टिव वाले क्वेश्चन। कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जहां पर फर्स्ट सेमेस्टर की जो परीक्षा होने वाली वो एमसीक्यू बेस पे होने वाली, कुछ इस प्रकार एक क्वेश्चन रहेगा, चार ऑप्शन रहेंगे। तो इसी के बारे में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा जरूर देखते रहिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज की इस वीडियो का सबसे पहला जो प्रश्न है वो है, किस अधिनियम के द्वारा भारत का शासन ईस्ट इंडिया कंपनी से सम्राट को आंतरिक कर दिया गया? ध्यान से सुनेंगे क्वेश्चन, तो आपको इसी का उत्तर बताना है कि कौन से भारतीय शासन अधिनियम को आंतरित कर दिया गया था। तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए, ठीक है, दो सही होगा उसको आपको टिक करना होगा। तो ये आप मतलब क्वेश्चन का जो सही, सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा भारतीय शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन को आंतरित कर दिया गया था। ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न एग्जाम के लिए, ठीक है। हम हमेशा यही प्रयास करते हैं कि आपको हम वही सारे क्वेश्चन प्रोवाइड करने करें जो आपके एग्जाम में आने के हंड्रेड परसेंट उम्मीद हो। हम अपना पूरा प्रयास करते हैं कि आप अच्छे से तैयारी करें, हम अच्छे अच्छे क्वेश्चन और टॉप लेवल के क्वेश्चन आप सभी के लिए प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करते हैं। तो आप लोग ज़रा सा भी मत सोचिएगा कि सर आप फालतू के क्वेश्चन बता देते, गलत क्वेश्चन बता देते हैं। तो हमारा मुख्य उद्देश्य यही है कि आप अच्छे से अपने एग्जाम की तैयारी कर पाएँ और एग्जाम में टॉप करें, ठीक है। तो इस माइंड को आप लोग अपने माइंड में कभी मत लाइएगा कि सर हमें गलत राह दिखा रहे हैं। हम आपको हमेशा यही कहेंगे कि आप सही राह पे चले, अच्छे से तैयारी करें और एग्ज़ाम की प्रिपरेशन तो जारी हमेशा रखें ही और अच्छे अच्छे नंबर लेकर आएँ। बस यही हमारी आप लोगों से आग्रह है। दूसरा प्रश्न है कि भूतपूर्व, अ, रियासतों के राजाओं के प्रीपर्स व विशेष अधिकारों का उन्मूलन किस वर्ष किया गया था? ठीक है, तो उस सन का आप लोगों को नाम बताना है, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा बी नंबर उन्नीस सौ इकहत्तर, ठीक है। इसी सन को मतलब कि भारतीय भूतपूर्व रियासतों के राजाओं के, ठीक है, प्रीविपर्स व विशेष अधिकारों का उन्मूलन जो वर्ष किया गया था वही ये वर्ष है उन्नीस सौ इकहत्तर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि उन्नीसवीं शताब्दी के किस सम-, समाज सुधारक को अतीत और भविष्य का सेतु माना जाता है? याद रखेंगे, किस समाज सुधारक को अतीत और यानी कि करंट में जो चल रहा है और भविष्य का, फ्यूचर का सेतु माना जाता है, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, राजा राम मोहन राय को, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ था? एक विद्रोह हुआ था जो सन अट्ठारह सौ सत्तावन में हुआ था, ठीक है। तो वही बताया जा रहा है कि जो अट्ठारह सौ सन अट्ठारह सौ सत्तावन में जो विद्रोह हुआ था वो किस शहर से प्रारंभ हुआ था, ठीक है। तो इस प्रश्न का आप लोगों को सही उत्तर बताना है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मेरठ से। ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि 1930 में गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ किया था? तो गांधी जी द्वारा जो सविनय अवज्ञा जो आंदोलन छेड़ा था या फिर शुरू किया था वो कहाँ से प्रारंभ किया था इन्होंने, ठीक है, किस स्थान से प्रारंभ किया था? तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इन्होंने स्टार्टिंग किया था और सबने अवज्ञा आंदोलन बहुत ही महत्वपूर्ण आंदोलन है, इससे जुड़े दो तीन चार प्रश्न देखने को मिलेंगे आपकी परीक्षा में, इस बात को आप नोट कर लीजिए, ठीक है। तो इन्होंने साबरमती से प्रारंभ किया था या फिर आरंभ किया था, ठीक है। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है कि आर्य समाज के संस्थापक निम्न में से कौन है? यानी कि जो इस, जिन्होंने आर्य समाज की स्टार्टिंग की, स्थापना की है, ठीक है, शुरुआत की है, वो कौन है? तो सही उत्तर इस प्रश्न का हो जाएगा बी नंबर, स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने, ठीक है, स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने। क्लियर। अगला प्रश्न है कि किस आंदोलन को नमक सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सविनय अवज्ञा आंदोलन को नमक सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है। इस पॉइंट को जरूर ध्यान रखेंगे, प्रश्न परीक्षा में फंसेगा, उम्मीद पूरी है, ठीक है। अब अगला प्रश्न है कि भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था, मतलब कि लास्ट, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा option number A, Lord Mountbatten. Bharat का अंतिम गवर्नर जनरल था। बहुत ही महत्वपूर्ण है, कॉमन है, सिंपल है, याद रखेंगे, ए नंबर सही उत्तर। अगला प्रश्न है कि महात्मा गांधी ने अपना राजनीतिक जीवन कहाँ से प्रारंभ किया था? मतलब जी जो गांधी जी हमारे थे, ठीक है, इन्होंने राजनीति क्षेत्र में अपना पहला कदम, ऐसा भी प्रश्न हो सकता है कि राजनीति के क्षेत्र में अपना पहला कदम, ठीक है, ए, अपने जीवन का पहला कदम राजनीति के क्षेत्र में कहाँ से रखा था, कहाँ से प्रारंभ किया था, ऐसा भी प्रश्न हो सकता है। तो राजनीति के क्षेत्र में महात्मा गांधी जी जो हैं वो चंपारण से आरंभ किया था, चंपारण से आए थे, ठीक है, वहीं से अपनी जीवन की स्टार्टिंग की थी राजनीतिक क्षेत्र की, चंपारण की। याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न, नाइन का ए सही उत्तर। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि अवज्ञा दर्शन का आधुनिक भारत में कौन प्रेरणा था, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि अवज्ञा दर्शन का आधुनिक भारत में कौन प्रेरणा था, ठीक है, तो वो कौन से प्रमुख मतलब कि कौन से प्रमुख देशभक्त थे या देश के हित में सदा अपना जीवन तत्पर थे और अपने जो जीवन है वो पूरे देश को समर्पित करते थे, ठीक है, उनका क्या नाम है? तो दस नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा बी नंबर महात्मा गांधी जी। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है भाई कि किस वर्ष किस वर्ष 26 जनवरी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने स्वतंत्रता दिवस सर्वप्रथम मनाया था? ध्यान रखेंगे 26 जनवरी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो पार्टी है इन्होंने स्वतंत्रता दिवस यानी कि स्वतंत्र पूरा स्वतंत्रता वाला दिन, ठीक है, सर्वप्रथम कब मनाया था? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में अक्सर आता रहता है, तो फंसेगा आपकी परीक्षा में, उम्मीद है। तो ग्यारह नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1930 में मनाया था। अगला है कि महात्मा गांधी का जीवन काल बताइए, मतलब कि कब से कब तक महात्मा जी का जीवन काल था, ठीक है, स्टार्टिंग और एंडिंग की, यानी कि जन्म और मृत्यु। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा यानी कि बारह नंबर का बी, ठीक है, अट्ठारह सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ अड़तालीस तक, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत में अंग्रेजी भाषा की शिक्षा को किसने अनिवार्य कर दिया? तो भारत में भाई अंग्रेजी या फिर इंग्लिश किसने इस भाषा का जो है वो अनिवार्य कर दिया कि भाई भारत में भी इंग्लिश जो है या फिर अंग्रेजी जो है उसकी शिक्षा जो है वो अनिवार्य कर देनी चाहिए, लोगों को, बच्चों को अंग्रेजी शिक्षा देनी अनिवार्य किसने की थी, मतलब शिक्षा देनी चाहिए बच्चों को, ठीक है, तो उनका क्या नाम है? तो तेरह नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा option number C, Lord Macaulay, ठीक है, लॉर्ड मैकाले। अगला प्रश्न है कि काकोरी कांड का संबंध किससे था? तो काकोरी कांड का जो संबंध है, जो काकोरी कांड हुआ था वो किससे संबंधित है? बहुत बड़ा कांड था ये, याद रखेंगे आप लोग, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। जब हम आपको जब ऑब्जेक्ट मतलब ऑब्जेक्टिव जब सब्जेक्टिव वाली मतलब कि थ्योरी वाली क्लास में हम आपको अच्छे से समझाएंगे, ठीक है। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा बी नंबर, राम प्रसाद बिस्मिल, ठीक है, इनसे संबंधित है काकोरी कांड। अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ये भी महत्वपूर्ण ऐसा जनरली क्वेश्चन है, सिंपल सा आपको ऐसे भी आना चाहिए। सही उत्तर बी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? पंद्रह नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा बी नंबर, ठीक है, व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत की स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? तो सोलह नंबर का सही उत्तर हो जाएगा बी नंबर, ठीक है, जेपी कृपलानी।
अगला प्रश्न है सत्रह नंबर कि किसने कहा था वर्षों पहले हमने किस्मत के साथ बाजी लगाई थी। ठीक है, तो ये कथन किसका है या फिर ये पंक्ति है किसके द्वारा कही गई थी। सत्रह नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर, लाला लाजपत राय के द्वारा। अगला प्रश्न है कि 1928 में कांग्रेस के कौन अध्यक्ष थे? 1928 के सन में कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? ठीक है, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो 18 नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा मोतीलाल नेहरू, यानी कि ए नंबर। अगला प्रश्न है कि दी इंडियन स्ट्रगल पुस्तक के लेखक कौन है या फिर पुस्तक के लेखक का क्या नाम है? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे। एक पुस्तक है जिसका नाम है दी इंडियन स्ट्रगल, ठीक है, ये है पुस्तक का नाम, और इस पुस्तक के लेखक कौन है उनका नाम आपको बताना है इन ऑप्शनों में से। तो इस प्रश्न का जो 19 नंबर प्रश्न दिख रहा है इसका सही उत्तर हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस, यानी कि बी नंबर, यही है इस पुस्तक के लेखक। अगला है कि जहां केवल कायरता और हिंसा के बीच चुनाव करना हो वहां हिंसा श्रेयकर है, ये कथन किसका है या ये पंक्ति जो है वो किसके द्वारा कही गई थी? ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो 20 नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा? सुभाष चंद्र बोस, ए नंबर। ठीक है, सुभाष चंद्र जी ने ये कथन कहा था। अगला है कि भारतीय पुनर्जागरण का पिता किसे कहा जाता है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, याद रखेंगे, भारतीय पुनर्जागरण का जो पिता है वो कहा जाता है किसको? राजा राम मोहन राय को। 21 नंबर प्रश्न का सही उत्तर ए हो जाएगा। अगला है कि हिंद स्वराज पुस्तक की रचना किसकी है? एक पुस्तक है जिसका नाम है हिंद स्वराज, क्या नाम है? हिंद स्वराज। तो इसके रचनाकार कौन है? सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर, महात्मा गांधी जी। ठीक है, 22 का सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर। अगला है कि कांग्रेस ने पूर्ण स्वतंत्रता लेने का निश्चय किया, किस सन में किया, कब किया, वो आपको बताना है। तो 23 नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा 31 दिसंबर सन उन्नीस सौ उनतीस को। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, अगला है कि गांधी जी ने दांडी यात्रा के द्वारा सबने अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ किया था, किस डेट को और कौन सा सन था? तो 24 नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 12 मार्च 1930 को इन्होंने यानी कि महात्मा गांधी जी ने दांडी यात्रा के द्वारा सबने अवज्ञा आंदोलन का आरंभ या फिर प्रारंभ किया था। इस बात को ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, परीक्षा में फंसने की पूरी उम्मीद है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि दो राष्ट्रों के सिद्धांत का जनक किसे माना जाता है? दो राष्ट्रों के सिद्धांत ठीक है, का जनक किसे कहा जाता है? मतलब दो राष्ट्र देशों के जो सिद्धांत हैं, ठीक है, वो, वो उसके जनक कौन है, उनका नाम बताना है, ठीक है। तो 25 नंबर का सही उत्तर हो जाएगा मोहम्मद इकबाल, यानी कि ए नंबर, ठीक है, सही उत्तर ए नंबर इकबाल, मोहम्मद इकबाल। अगला प्रश्न है कि इंडियन नेशनल आर्मी का गठन कहाँ हुआ था? इंडियन नेशनल आर्मी जो है इसका गठन कहाँ हुआ था, किस स्थान पे हुआ था? तो 26 नंबर प्रश्न दिख रहा है, इसका सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर सिंगापुर में, जो कि आज तो हर युवा, हर जो जिसकी हाइट अच्छी है, हर युवा इंडियन आर्मी में जाना चाहता है, ठीक है। तो इसका गठन सिंगापुर में हुआ था। ये प्रश्न आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण, कंपटीशन के लिए भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारतीय रियासतों के एकीकरण का कार्य किसने किया? तो वो जौन है मतलब कि स्वतंत्रता संग्रामी या फिर जो देश के लिए समर्पित थे, ठीक है, उनका क्या नाम है? तो 27 नंबर जो प्रश्न दिख रहा है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सरदार वल्लभ भाई पटेल, यानी कि ए नंबर, बहुत ही महत्वपूर्ण है, याद रखेंगे। अगला है कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? तो बहुत ही सिंपल, बहुत ही हार्ड क्वेश्चन है और आप जानते हैं कि आज टॉप मतलब कि टॉप कैटेगरी में आता है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय। बहुत सारे छात्रों का सपना होता है इस विद्यालय में पढ़ने का। तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की जो स्थापना है, यानी कि जो 28 नंबर प्रश्न है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, सी, मदन मोहन मालवीय द्वारा इसकी स्थापना की थी, ठीक, के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न है कि वेस्ट, ठीक है, वेस्ट मिंस्टर मॉडल किसे कहा जाता है? वेस्टमिंस्टर मॉडल किसको कहा जाता है या फिर किसे कहा जाता है, कौन से प्रणाली को? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर संघीय प्रणाली, यानी कि बी नंबर। अगला है कि पूना, ठीक है, पूना पैक्ट संबंधित था। जो पूना पैक्ट था, ठीक है, मतलब कि जो पूना पैक्ट वो दलित वर्ग से संबंधित था, इस बात को ध्यान रखेंगे किसके लिए था, दलित वर्ग लोगों के लिए, ठीक है। अगला है कि भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ किया गया था किस जगह से, किस डेट को, किस सन में। यहाँ पर कई सारे प्रश्नों के उत्तर छिपे, इस बात को ध्यान रखेंगे, डीपली इस क्वेश्चन का उत्तर समझिएगा, ठीक है। 31 नंबर प्रश्न दिख रहा है, ये यही कह रहा है कि भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ किया गया था कहाँ पे, किस सन में। तो जो आपको 31 नंबर प्रश्न दिख रहा है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, बताइए। बम्बई से 9 अगस्त 1942 को प्रारंभ किया गया था, यानी कि सी नंबर सही उत्तर होगा, बम्बई से 9 अगस्त 1942 को।
अगला प्रश्न है कि गदर आंदोलन के संस्थापक कौन थे? ठीक है, एक आंदोलन चला था जिसका नाम है गदर आंदोलन, ठीक है, तो इसके संस्थापक हैं लाला हरदयाल। अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष, ये सारे क्वेश्चन आपके जीके के यानी कि जनरल नॉलेज, जी जीके, जीएस और ऐसे भी आपको आना चाहिए, ठीक है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष, जो कि ये बीए में ही नहीं, आपको आने आगे अगर किसी चीज़ की तैयारी करेंगे तो उसमें भी आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ठीक है, कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष के बारे में आपको बताना कि कौन है, ठीक है, कौन थी, ठीक है, कौन थी। तो तैंतीस नंबर जो प्रश्न दिख रहा है इसका सही उत्तर हो जाएगा एनी बेसेंट थी, याद रखेंगे ए नंबर सही उत्तर हो जाएगा। कौन था? एनी बेसेंट। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि पहली बार प्रांतों में द्वैत शासन कब लागू हुआ था, ठीक है, मतलब कि दो शासन प्रणाली, ठीक है, द्वैत शासन जिसको बोलते हैं, दो शासन प्रणाली। तो ये चौंतीस नंबर जो प्रश्न देख रहा है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1919 में, ठीक है, लागू किया गया था। अगला है कि किस कानून के द्वारा भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त कर दिया गया था? किस कानून के द्वारा भारत में जो ईस्ट इंडिया कंपनी का जो शासन, ठीक है, था उसको समाप्त कर दिया गया था, वो आपको बताना है। तो पैंतीस नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अट्ठारह सौ अट्ठावन का, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, इसके द्वारा इसका शासन समाप्त कर दिया गया था। अगला प्रश्न है कि यंग इंडिया पुस्तक किसने लिखी है? तो यंग इंडिया पुस्तक के जो लेखक हैं उनका नाम बताना है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा यंग इंडिया, याद रखेंगे महत्वपूर्ण प्रश्न है, बी नंबर सही उत्तर होगा, यानी कि महात्मा जी द्वारा लिखी गई है पुस्तक। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस उदारवादी नेता ने पहले मार्ले मिंटो सुधार का समर्थन किया लेकिन बाद में उसकी कट आलोचना की? फिलहाल ये इतना महत्वपूर्ण नहीं एग्जाम के लिए, लेकिन फिर भी आप लोग इसका उत्तर जान लीजिए। सैंतीस नंबर का जो सही उत्तर हो जाएगा सी हो जाएगा, यानी कि बिपिन चंद्र पाल। ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, ये एग्जाम में आने की उम्मीद नहीं इसकी। अगला प्रश्न लेकिन महत्वपूर्ण है अड़तीस नंबर कि ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी के संस्थापक कौन है? बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न, रिपीटेड भी है, कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है, इस बार भी आने की उम्मीद है। तो ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी के जो संस्थापक हैं, यानी कि जो अड़तीस नंबर प्रश्न दिख रहा है इसका सही उत्तर हो जाएगा कौन सा? दादा भाई नौरोजी, यानी कि बी नंबर इसके संस्थापक थे, ठीक है। उनतालीस एक दादा भाई नौरोजी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा? डी, क्योंकि ये इस सन में और इन इन जगहों पे ये भारतीय ठीक है, राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे, ठीक है, इसलिए ये सभी उपयुक्त में से सही उत्तर होगा। अगला है कि उदारवादी माने जाते हैं इनमें से कौन से, ठीक है, जो देश के लिए हितकारी और देश के लिए अपना जीवन, अपना पूरा आ, अपना शरीर न्यौछावर करने वाले कौन हैं, उदारवादी कौन माने जाते हैं इन ऑप्शनों में से? तो चालीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर सुरेंद्र नाथ बनर्जी। अगला है इकतालीस नंबर की गोखले भारत का हीरा, महाराष्ट्र की मणि तथा मजदूरों के राजा थे, ये बात किसने कही है? तो इकतालीस नंबर प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर बाल गंगाधर तिलक, यानी कि बी नंबर।
अगला है कि लॉर्ड वर्जन, ठीक है, सॉरी, लॉर्ड कर्जन ने भारत में अंग्रेजी राज को सुदृढ़ करने की ज़बरदस्त कोशिश की और ये भारतीयों के साथ एक मूक और पराधीन पशुओं जैसा बर्ताव करते रहे। ये विचार किसका है? तो ये जो कथन है, ये जो विचार है, वो जिनके माध्यम से कहा गया है, ठीक है, उनका नाम है गोपाल कृष्ण गोखले जी। सी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि उग्रवादी आंदोलन का युग कहा जाता है, किस सन को कहा जाता है? ठीक है, उग्रवादी आंदोलन का युग कहा जाता है कौन से सन को, कौन से सन के बीच को? ठीक है, तो तैंतालीस नंबर प्रश्न देख रहा है का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1906 से 1919 तक। ठीक है, इसको उग्रवादी आंदोलन युग कहा जाता है। अगला है कि उग्रवादी आंदोलन की असफलता के क्या कारण थे? ठीक है, तो उग्रवादी जो आंदोलन चलाया गया था इसके सफलता के जो कारण थे वो आपको बताना है, बहुत प्रश्न इंपॉर्टेंट है। तो इसके बहुत सारे कारण थे, इसलिए सही उत्तर डी हो जाएगा। पहला कारण तो मजबूत केंद्रीय संगठन की कमी थी, दूसरा आपका माध्यम वर्ग द्वारा उपेक्षा, और तीसरा सरकार की, ठीक है, घोर दमनकारी नीति, इसकी वजह से ये असफल रहा आंदोलन। ठीक है, अगला प्रश्न है कि पांडिचेरी के साथ किसका नाम जुड़ा हुआ है? तो पांडिचेरी के नाम से जिनका नाम जुड़ा है उनका नाम है खिलाफत का प्रश्न। ठीक है, सी नंबर इतना महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन एक मिनट एक मिनट यहाँ पर क्वेश्चन फिर से पढ़ते हैं। पांडिचेरी के साथ किसका नाम जुड़ा हुआ है? ठीक है, तो पांडिचेरी, ठीक है, आप लोग जानते हैं पांडिचेरी क्या है? पांडिचेरी एक क्या है बताइए कमेंट में। एक शहर है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे, जो कि केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी भी है। ठीक है, तो 45 नंबर प्रश्न का सही उत्तर आप लोगों को कमेंट में बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अरविंद घोष, यानी कि सी नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि भारत में गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन चलाने का क्या उद्देश्य था? ठीक है, तो असहयोग जो आंदोलन गांधी जी ने चलाया था इसका क्या उद्देश्य था, इसकी वजह से चलाया था? तो छियालीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर उपयुक्त में से सभी। जलियांवाला बाग हत्याकांड के कारण, जलियांवाला जो बाग कांड हुआ था इसके कारण, और खिलाफत का प्रश्न के कारण, और रोलट एक्ट, इन सभी के कारण चलाया था। ठीक, ये मुख्य उद्देश्य थे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है भाई कि भारत में उत्तरदायी शासन की स्थापना का प्रस्ताव पारित कब हुआ था? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, 1917 में पारित हुआ था। अगला प्रश्न है कि भारतीय राजनीति में प्रवेश करने के पूर्व गांधी जी ने किस सत्याग्रह का नेतृत्व किया था? इस बात को ध्यान रखेंगे, भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अड़तालीस नंबर जो प्रश्न है इसका सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर, खेड़ा का भी, चंपारण का भी और अहमदाबाद का भी, इसलिए सही उत्तर उपयुक्त में से सभी होगा। अगला प्रश्न आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि ब्रिटिश सरकार शैतान है, ध्यान से सुनेंगे, ब्रिटिश सरकार शैतान है, इसका सहयोग करना संभव नहीं है, यह बात किसके द्वारा कही गई थी? तो उनचास नंबर प्रश्न है, इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि महात्मा जी ने कहा था, महात्मा गांधी जी ने कहा था। ठीक है, अगला कि महात्मा गांधी जी ने अपने सार्वजनिक जीवन का प्रारंभ दक्षिण अफ्रीका में रंग भेद नीति के विरोध के साथ किया। यह विरोध प्रारंभ किया गया था, किस सन में प्रारंभ किया गया था? उस सन का नाम है, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण है, 1913 में, ठीक है। क्वेश्चन फिर से समझ लीजिए, क्योंकि महात्मा गांधी ने अपना सार्वजनिक जीवन प्रारंभ दक्षिण अफ्रीका में रंग भेद नीति के विरोध के साथ किया था। मतलब रंग भेद को लेकर विरोध किया जा रहे थे, इसलिए उन्होंने ये विरोध प्रारंभ किया था 1913 में। महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आज की इस वीडियो में हमने 50 क्वेश्चन के बारे में जाना और उनके उत्तर के बारे में जाना। तो इसी तरह के क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएंगे, आप धीरे धीरे तैयारी करिए, हम तैयारी कराते रहेंगे और भी क्वेश्चन लाएंगे। और ये पीडीएफ प्राप्त करना है तो व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा। जय हिंद।